Hello friends, welcome to our next vedio. इस वीडियो में हम लोग हमारे इंश्योरेंस क्लेम के जो लास्ट ईयर में एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आए हैं उनको कवर अप करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस, हमारे चैनल पर 69.6% ऐसे लोग आकर वीडियो देखते हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा। तो गाइस, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लिया कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। पहले देखिए, जैसे कि ये चैप्टर है, इसके लास्ट क्वेश्चंस जो आ रखे हैं थ्योरी बेस पे, वो लास्ट 2016 में आया था। उससे बाद कोई भी थ्योरी से रिलेटेड इस चैप्टर से क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा गया है। ठीक है जी, इसमें से मोस्टली जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं दैट क्वेश्चंस वो हैं हमारे जो आते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस। देखिए देखिए गाइज, इस चैप्टर में से बेसिकली हमारे दो क्वेश्चंस बनते हैं, जो कि एक फाइव marks शॉर्ट में आता है, एक आपका लॉन्ग में पूछा जाता है, दैट इज़ फिफ्टीन marks. ऐसे ही आपको अगर देखें 2019 है, ऐसे ही 2018 में भी आए हुए हैं, एक फाइव में एक फिफ्टीन में। तो बेसिकली जिस पिछले चार पाँच सालों से देखें तो ऐसा ही चल रहा है। ठीक है, इसके थ्योरी के क्वेश्चंस इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं अगर हम लोग लास्ट ईयर क्वेश्चन से कंपेयर करें, नहीं आए हैं तो। बट अगर हमारे पास टाइम बचा तो हम लोग उसको भी थोड़ा सा कवर करेंगे, क्योंकि काफ़ी बच्चे होते हैं जो थ्योरी के बेस पे ही पेपर देने जाते हैं, तो हम लोग उसको भी करेंगे। फ़िलहाल के लिए हम लोग अपनी एक बार प्रैक्टिकल्स को स्टार्ट करते हैं। ठीक है गाइस, तो चैनल को प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लिया कीजिए और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिया कीजिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। एग्ज़ाम्स हमारे नज़दीक हैं, काफ़ी पास आ चुकी हैं हमारी डेट्स एग्ज़ाम्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हमारे 2019 मई के जो हमारे क्वेश्चंस एग्ज़ाम में आए हुए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो आया हमारा फाइव marks में एंड सेकंड आया हम लोगों का फिफ्टीन marks में। I am hundred percent sure after this vedio आप लोगों को ये चैप्टर अगर जिनको भूल भी चुका है पूरी तरह से रिमाइंड होने वाला है कि इस चैप्टर के अंदर हम लोग क्या करते थे। ठीक है, एक्चुअल में हम लोग इस चैप्टर के अंदर क्या करते थे आपको पूरी तरह से रिमाइंड होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं। पहले क्या है, calculate the amount of insurance claim to be logged based on the following information. इसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बता रखी है कि आपको इंश्योरेंस का क्लेम फाइंड आउट करना है। ठीक है, आपको बता रखा है कि value of stock destroy by fire, जो स्टॉक डिस्ट्रॉय हो गया था फायर के थ्रू दैट इज नाइन्टी थाउजेंड का स्टॉक डिस्ट्रॉय हो गया है। इंश्योरेंस आप लोगों ने करवा रखी है सिक्सटी फाइव थाउजेंड की, और जो स्टॉक सैल्वेज, जो स्टॉक फायर लगने के बाद बच गया है फोर्टी थाउजेंड। दैट्स मीन्स अगर आप लोग देखो तो आपका टोटल स्टॉक कितना हुआ, इतना स्टॉक डिस्ट्रॉय हो गया फायर लगने के बाद और इतना आपका बच गया। तो जिस दिन फायर अक्कर हुई टोटल उस दिन आपका गोडाउन में कितना सामान अवेलेबल था, ninety thousand plus forty thousand that is equals to one lakh thirty thousand. तो वो मटेरियल आप लोगों का उस दिन स्टोर में अवेलेबल था जिस दिन फायर अक्कर हुई। ठीक है ना, इतना डिस्ट्रॉय हुआ, इतना बच गया।
इतना डिस्ट्रॉय हुआ, इतना बच गया, तो टोटल अवेलेबल कितना था फायर डे डे। तो हम लोग ऐसे टोटल वैल्यू ऑफ स्टॉक पहले अपना लिख लेंगे, that is ninety thousand plus forty thousand is equals to one lakh thirty thousand. अब हमें यहाँ पे निकालने को क्या बोला गया, simply insurance claim find out करने को बोला है। इंश्योरेंस क्लेम का आई डोंट थिंक आपको फॉर्मूला रिमाइंड होएगा, मैं आपको रिमाइंड करवा रही हूँ फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता था, अमाउंट ऑफ पॉलिसी, कि आपने कितने का अमाउंट की इंश्योरेंस करवाई है, amount of policy divided by stock on date of fire. Fire जिस दिन अक्कर हुई उस डेट को गोडाउन में कितना मटेरियल अवेलेबल था, stock on date of fire. मैं आपको फॉर्मूला शो कर देती हूँ, ये देखिए, amount of policy divided by stock on date of fire multiply by loss of stock, जो आपको लॉस हुआ, ठीक है। आपका अमाउंट कितना है पॉलिसी का, आपका अमाउंट कितने की आपने इंश्योरेंस करवाई, that is sixty five thousand, sixty five thousand की आपने इंश्योरेंस करवाई। Stock on the date of fire, उस जिस दिन फायर अकर हुई उस दिन डेट को आपके गोडाउन में कितना स्टॉक था, टोटल नाइन्टी थाउजेंड डिस्ट्रॉय हुआ और बचा फोर्टी थाउजेंड, टोटल कितना हुआ वन लाख थर्टी थाउजेंड, दोनों को टोटल करके वन लाख थर्टी थाउजेंड और मल्टीप्लाई बाय जो आपका लॉस हुआ, तो लॉस तो इन्होंने हमें निकाल के बताया हुआ है कि वैल्यू डिस्ट्रॉय बाय फायर इतने की हुई, नाइन्टी थाउजेंड का हमारा लॉस हुआ। तो हम लोग ये फॉर्मूला में वैल्यूज़ को पुट करेंगे और हमारा फोर्टी फाइव थाउजेंड आ जाएगा जी आंसर। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आंसर है हम लोगों का, ईजिली क्वेश्चन कवर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो लास्ट ईयर में एग्जाम में पूछा गया था, on first April two thousand fifteen godown of Uja in limited was destroy by fire. First April को डिस्ट्रॉय हुआ है, ठीक है। From the books of account the following particulars आपको बनाने हैं। अब आप लोगों को थोड़ा सा बैक में आपको फ्लैशबैक नजर आएगा कि आपने ये क्वेश्चंस कैसे कर रखे हैं, आपको थोड़ा थोड़ा रिमाइंड आएगा जैसे जैसे हम आगे जाएंगे। थोड़ा सा माइंड को ओपन रखिएगा। देखिए stock at cost on first January two thousand fourteen. देखिए अब आप लोगों को क्या बोला गया, फायर कब अकर हुई है, फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड फिफ्टीन, ठीक है। आपको स्टॉक जो गिवन है फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड फोर्टीन का गिवन है, आप समझ रहे हो, आपको फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड फोर्टीन का स्टॉक गिवन है, तो आपको पहले Trading account नहीं बनाना पड़ेगा। आपको आई थिंक थोड़ा थोड़ा रिमाइंड हो रहा होगा कि हम लोगों को जब जीपी रेशो गिवन होती है तो हम लोग सीधा मेमोरेंडम अकाउंट बना के देन आगे स्टेटमेंट ऑफ क्लेम बनाते थे। बट जब हमें क्वेश्चन में जीपी रेशो नहीं गिवन होती थी तो हमें लास्ट ईयर की वैल्यूज़ गिवन होती थी, उनकी हेल्प से हम लोग जीपी रेशो निकालते थे। थोड़ा थोड़ा आपको याद आएगा, धीरे धीरे सारा आएगा। जैसे अब आप लोगों को ओपनिंग स्टॉक गिवन है लास्ट ईयर का, फायर तो नेक्स्ट ईयर में अप्रैल में हुई, अगर ये ईयर अब स्टार्ट भी है तो ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर को फिनिश हो जाएगा ना, तो फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड फिफ्टीन से न्यू ईयर स्टार्ट हो रहा है, उस, उस ईयर में फायर अकर हुई है। ये आपको लास्ट ईयर का ओपनिंग स्टॉक गिवन है। Stock as the balance sheet, इसी साल का एंड का क्लोजिंग स्टॉक आपको बता रखा है फाइव वन वन टू जीरो। उसके बाद परचेज बता रखी है इसकी two seven one three five zero. उसके बाद आपको परचेज बता रखी है फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड फिफ्टीन इस ईयर की, जो इस दिन जिस ईयर में फायर अकर हुई फर्स्ट जनवरी two thousand fifteen to thirty first March two thousand fifteen तक की आपको परचेज बता रखी है, जो कि हमारी मेमोरेंडम अकाउंट की।
उसके बाद सेल बता रखी है इसी की, जो Trading account हम बनाएंगे पिछले साल का, उसकी three lakh fifty one, five thousand, three lakh fifty one thousand. उसके बाद हमें बता रखी है सेल्स, जो हमारा मेमोरेंडम अकाउंट बनेगा जिस, जिस ईयर में फायर अकर हुई फर्स्ट जनवरी से लेके इतने की। उसके बाद हमें वैल्यू ऑफ Salvaged, जो फायर अकर होने के बाद जो हमारा स्टॉक बच गया, वैल्यू ऑफ गुड्स Salvaged जो बच गए that is sixty eight hundred. थोड़ा थोड़ा आपको रिमाइंड हुआ है, हम लोग थोड़ी थोड़ी वैल्यूज उठाते हैं। पहले हमें ट्रेडिंग की ओपनिंग given है two seven five double zero seven zero, तो हमने ट्रेडिंग में two seven five seven zero की वैल्यू डाल दी। उसके बाद हमें यहाँ पे स्टॉक क्लोजिंग given है five one one two zero, तो हमारे पास यहाँ पे five one one two zero की हमने यहाँ पे क्लोजिंग ले ली। अभी आपको समझ आएगा क्यों किया, five one one two zero की क्लोजिंग ले ली। उसके बाद परचेज given है ट्रेडिंग की two seven one three five zero, तो यहाँ पे two seven one three five zero की आपने परचेज ले ली। उसके बाद आपको परचेज ये मेमोरेंडम अग-, अगले अकाउंट की given है, अभी स्किप कर दो इसको, नेक्स्ट अकाउंट में देखते हैं। उसके बाद इसी अकाउंट की टू थाउजेंड फोर्टीन डेट देख लेना, ठीक है। टू थाउजेंड फोर्टीन की सेल given आपको three lakh fifty one thousand की, तो ये वैल्यूज़ डाल दी। बाकी जो वैल्यूज़ given है वो मेमोरेंडम की given है, उसको अभी नहीं लेना है, ठीक है। अब उसके बाद नीचे देखते हैं goods of which original cost was thirty six hundred, वो गुड्स जिनकी ओरिजिनल कॉस्ट थी थर्टी सिक्स हंड्रेड, उनकी वैल्यू हमने गलती से फिफ्टीन हंड्रेड ले ली है। कब? थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फोर्टीन वाली वैल्यू में। थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फोर्टीन वाली वैल्यू कौन सी है? ये रही थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फोर्टीन की वैल्यू कौन सी है? Closing stock five one one two zero. इसकी एक्चुअल वैल्यू थी थर्टी सिक्स हंड्रेड, जो गुड्स हमने इसमें ऐड करने थे, ठीक है। थर्टी सिक्स हंड्रेड इसकी एक्चुअल वैल्यू थी, बट हमने इसको गलती से फिफ्टीन हंड्रेड पे कंसीडर किया हुआ है इन दिस वैल्यू। तो हमने कितनी कम वैल्यू अज्यूम की हुई है, थर्टी सिक्स हंड्रेड में से फिफ्टीन हंड्रेड आप लोग माइनस करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी ट्वेंटी वन हंड्रेड। आपने इसमें ट्वेंटी वन हंड्रेड कम ऐड किए हुए हैं, ठीक है। थर्टी सिक्स हंड्रेड टोटल आपके अबनॉर्मल निकल जाएंगे, बट अगर आप लोगों ने टोटल पूरे इतने ही ऐड किए होंगे, बट आप लोगों ने जो आपकी स्टेटमेंट है उसमें फिफ्टीन हंड्रेड ऐड किए हुए हैं, तो आपने कितनी वैल्यू ऐड नहीं करी हुई, that is twenty one hundred, जो कि thirty six hundred minus fifteen hundred करके आएगा ट्वेंटी वन हंड्रेड। पहले आप उसको ऐड करोगे, then उसमें से थर्टी सिक्स हंड्रेड आपका अबनॉर्मल चला जाएगा। देखिए five one one double two zero, उसमें से आपको ट्वेंटी वन हंड्रेड आपने कम ऐड किए हुए हैं। देखिए ना, ओरिजिनल वैल्यू कितनी थी thirty six hundred, but has been valued, हम लोगों ने कितनी वैल्यू पे उसको ऐड किया हुआ है फिफ्टीन हंड्रेड पे, तो हमने कितनी वैल्यू को कम ऐड किया है, ठीक है। फाइव वन वन टू जीरो में उतनी वैल्यू आप ऐड कर दोगे, then जितनी बोली गई है ओरिजिनल वैल्यू उसको आपको अबनॉर्मल साइड, एक होती है नॉर्मल साइड, एक होती है आप लोगों की अबनॉर्मल साइड। जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन given होती है बेसिकली अबनॉर्मल की स्टेटमेंट्स के लिए given होती है, नॉर्मल की हमें तो ऊपर मिल गई थी, अब नॉर्मल के लिए given होती है, तो अकॉर्डिंग टू that हमारे थर्टी सिक्स हंड्रेड इधर चले जाएंगे, बाकी माइनस करके जो वैल्यू आई वो यहाँ आ जाएगी। सेल्स हमें given थी, एज इट इज़ डाली है हमने। उसके बाद जो ये वैल्यू आ गई, उसके बाद बोले these were sold in March two thousand fifteen.
उसके बाद बता दी जो ये वैल्यूज़ हैं, जो ये थर्टी सिक्स हंड्रेड के स्टॉक हैं, ये सेल हो गए, बट ईयर कौन सा है, मार्च 2015। मार्च 2015 तो नेक्स्ट ईयर हो गया ना जो मेमोरेंडम है, तो अभी इसको हम स्किप कर देंगे। उसके बाद ये भी 2015 से रिलेटेड हमें इंफॉर्मेशन गिवन है, बाकी इंफॉर्मेशन हमें 2015 से रिलेटेड गिवन है, ठीक है। तो और एक चीज़ इसमें हम लोग रिमाइंड रखने वाली, बाकी हम लोगों की इंफॉर्मेशन ओपनिंग गिवन था as it is, sale given थी, क्लोजिंग स्टॉक निकाल लिया। अब आप लोगों को एक चीज़ और रिमाइंड रखनी है, जो ट्रीटमेंट आप लोग क्लोजिंग स्टॉक में इस साइड करोगे सेम ट्रीटमेंट ऑब्वियस है, अगर आप लोगों ने कोई चीज़ अब नॉर्मल है आपकी, आप लोगों की क्लोजिंग स्टॉक बचा है कोई अब नॉर्मल ऑब्वियस है आप लोगों ने वही चीज़ अब नॉर्मली परचेज करी होगी। आप लोग परचेज ही करते हो ना स्टॉक, आप लोग बल्क में परचेज कर लेते हो, काफ़ी प्रोडक्ट्स डिफेक्टिव निकल आते हैं, तो सेम इफेक्ट आपको परचेज की जो भी वैल्यू गिवन है उसमें से थर्टी सिक्स हंड्रेड सेम आपको अब नॉर्मल में निकाल के बाकी जो बच्चा है उसको नॉर्मल में कंसीडर करना है। ये क्वेश्चंस हम लोगों ने पहले कर रखे हैं, ये जस्ट हम लोग इस वजह से करें क्योंकि एग्जाम में आए हुए हैं तो रिपीट हो रहे हैं, तो इसी वजह से क्वेश्चन पे वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए। ध्यान रखिएगा, Trading account बना के आपको पहले जीपी रेशियो फाइंड आउट करनी है। अगर आपको ये थर्टी परसेंट क्वेश्चन में गिवन होता ना तो आपको ये Trading account नहीं बनाना होता, बट अगर हमें इस क्वेश्चन में नहीं गिवन है इसी वजह से हम लोग ये बना रहे हैं। I hope आपको ये Trading account क्लियर है। इसके बाद आपको बनाना है मेमोरेंडम अकाउंट। मेमोरेंडम में ये जो Trading account बनाया है, इसका ये जो क्लोजिंग है, मेमोरेंडम नेक्स्ट ईयर में बनता है ना इसके, तो नेक्स्ट ईयर में आप लोग इसी क्लोजिंग को उसका ओपनिंग कंसीडर करोगे फोर नाइन सिक्स टू जीरो और थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद हमें नेक्स्ट ईयर की और क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ पे गिवन है, देखिए परचेज गिवन थी सेवेंटी फाइव थाउजेंड की, सेवेंटी फाइव थाउजेंड परचेज ये लिख रखी है। उसके बाद हमें यहाँ पे सेल्स गिवन है और नेक्स्ट पीरियड की नाइन वन फाइव डबल ज़ीरो, तो नाइन वन फाइव डबल ज़ीरो की यहाँ पे देखिए सेल्स लिख रखी हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे वैल्यू ऑफ गुड्स Salvaged लिख रखा है और कुछ नहीं दे रखा है, ठीक है। तो उसके बाद अब आप लोगों को क्या करना है, उसके बाद हम लोगों ने ये सेल्स वगैरह सब नोट डाउन कर ली। उसके बाद हम लोगों ने पहले तो पीछे जीपी की यहाँ पे दिखाऊं मैं आपको रेशियो निकाली थी थर्टी परसेंट, ठीक है। थर्टी परसेंट रेशियो किस पे लगाते हैं हम लोग, जीपी की सेल के ऊपर। अभी हमने सेल फाउंड आउट नहीं की, फाइंड आउट करेंगे उसके बाद थर्टी परसेंट लगाएंगे। अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन एक बार रीड करते हैं। यहाँ पे क्या था, दीज वर गुड्स, जो हमारे ये गुड्स थे थर्टी सिक्स हंड्रेड के, these were sold in March two thousand fifteen में ये सेल हो गए ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के, ये सेल हो गए टू थाउजेंड फिफ्टीन में। टू थाउजेंड फिफ्टीन का अकाउंट बन रहा है ना हमारा जब फायर अकर हुई, तो तब ये जो हमारे हैं ये सेल हो गए ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के। तो जब ये ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के हमारे सेल हुए तो टोटल हमारी सेल कितनी थी उस पीरियड की, नाइन वन फाइव डबल ज़ीरो। तो नाइन वन फाइव डबल ज़ीरो में से ट्वेंटी सेवन हंड्रेड हमारे अब नॉर्मल साइड आ गए, प्लस माइनस करके जो बचे वो आ गए हमारे नॉर्मल साइड, ठीक है जी। उसके बाद आगे क्या है, on thirty first March goods worth fifteen thousand have been received by the godown keeper.
Thirty first March two thousand fifteen को फिफ्टीन थाउजेंड का अमाउंट के गुड्स रिसीव हो गए, गोडाउन कीपर को गुड्स रिसीव हो गए, बट उनकी एंट्री नहीं डली, but had not been entered in the purchase account. Purchase account में उसकी एंट्री नहीं हुई। कितने के हैं? फिफ्टीन थाउजेंड के। तो फिफ्टीन थाउजेंड की एंट्री नहीं हुई, आप लोग सेवनटीन फाइव थाउजेंड थे, उसमें फिफ्टीन थाउजेंड ऐड करके टोटल नाइन्टी थाउजेंड ले लोगे। ठीक है, अब आपके पास ये भी है, ये लास्ट ईयर में से ली, ये हमने अभी निकाली, ये भी निकाली। अब इसके ऊपर आपको लगा देनी है जीपी की रेशियो थर्टी परसेंट लगा दोगे तो आपकी ये वैल्यू आ जाएगी। अब आपको प्लस माइनस करना है सिंपली, पहले आप लोग नॉर्मल साइड प्लस माइनस करोगे तो आपका क्लोजिंग बैलेंस बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा इसका। देन आप लोग इस साइड अब नॉर्मल साइड को प्लस माइनस करोगे, हमेशा यह ध्यान रखना, अब नॉर्मल साइड को प्लस माइनस करने से या तो आपका ग्रोस लॉस आता है या आपका ग्रोस प्रॉफिट आता है। यहाँ वैल्यू इधर आएगी या ग्रोस लॉस में आएगी। इसको क्लोजिंग स्टॉक के सामने मत लिखना, क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू आपको गिवन हो सकती है, बट अगर नहीं गिवन तो आप लोगों को इसके सामने नहीं लिखना है। ठीक है, ये नाइन हंड्रेड आपका लॉस है। उसके बाद आपको स्टेटमेंट ऑफ क्लेम बनाना होता है। ठीक है, स्टेटमेंट ऑफ क्लेम में जो आपका ये क्लोजिंग स्टॉक आता है, ठीक है, अगर तो आपकी अब normal side value, normal side है वैल्यू सिर्फ, तो ये एज इट इज़ ले लोगे। अगर अब नॉर्मल साइड भी होती तो आपको उन दोनों को ऐड करके यहाँ पे लेना है। आगे क्वेश्चन आएंगे, हम लोग देखेंगे उसमें, फिलहाल यही है। तो सेवन सेवन फोर सिक्स जीरो इसमें से आपको लेस कर देनी है जो स्टॉक आपका बच गया। Salvaged कितना बच गया, सिक्सटी एट हंड्रेड का, तो आपको लॉस कितना हो गया, loss of stock six seven zero six six zero, ये टोटल आपको हो गया लॉस ऑन स्टॉक। ठीक है जी, क्वेश्चन गाइस बिल्कुल सिंपल है, थोड़ा सा आपको इसको रिमेंबर करने की ज़रूरत है। अगर आपको ज़्यादा लग रहा है कि टफ है तो आप लोग मेरी पीछे जाके वीडियोस देख सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको काफ़ी सारी वीडियोस इससे related मिल जाएंगी। आप लोगों को अगर इससे related क्वेश्चन अंडरस्टूड करना है तो आप लोग question number I think twenty one से के पास देख सकते हो, ट्वेंटी वन क्वेश्चन है I think ये, तो आप लोग उनको जाके थोड़ा सा twenty one question, twenty two ऐसे कुछ आसपास के क्वेश्चंस एक बार देख लो कि कैसे कर रखे हैं, तो I hope आपको टॉपिक क्लियर हो जाएगा। ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। इसके पहले है हमारा टू थाउजेंड एटीन मई, इसमें भी हमारा एक क्वेश्चन फाइव marks में आया और एक फिफ्टीन marks में। तो इसका फाइव marks वाला क्वेश्चन पहले देख लेते हैं। फाइव marks वाले क्वेश्चन में क्या कहा गया है, a fire occur on fifteen September two thousand seventeen in the godown. ठीक है, फायर अक्कर हुई है, स्टॉक दे रखा है one seven two thousand seventeen का, वन सेवन टू थाउजेंड सेवनटीन का देख सकते हैं कब फायर अक्कर हुई, टू या थ्री मंथ्स के बाद। तो हमें ये मतलब करंट ईयर इन्फॉर्मेशन दे रखी है। देखिए यहाँ पे आपको जीपी की रेशियो भी बता रखी है, जीपी की परसेंटेज थर्टी परसेंट, तो आपको उसी के अकॉर्डिंग अब इसमें आपको Trading account नहीं बनाना, सीधा मेमोरेंडम बनाना है क्योंकि जीपी की परसेंटेज given है। तो आप लोग सीधा ही stock on first April one lakh five thousand three hundred, purchases given है आपको, मैन्युफैक्चरिंग के एक्सपेंसेस given है, सेल्स given है, गुड्स क्या लिख रखा है, goods used by partners themselves, कुछ गुड्स उसके पार्टनर ने खुद यूज़ कर लिए, जो गुड्स पर्सनल यूज़ होते हैं उसको आप लोग परचेज में से डिडक्ट करोगे इसमें। ठीक है, उसके बाद आपको जीपी की रेट given है और स्टॉक को Salvaged given है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, देखिए ईजिली हो जाएगा आपको। पहले ओपनिंग स्टॉक given है one lakh five thousand three hundred, हमने ओपनिंग स्टॉक डाल दिया। उसके बाद आपको परचेज given है three five zero four double zero, और मैंने बताया जो पर्सनल यूज़ के हैं टेन thousand five hundred, इसको आप माइनस करोगे तो सेम एज इट इज़ वही कर रखा है, तो आपकी परचेज वैल्यू आ गई। उसके बाद आपको मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस गिवन है टू लाख सिक्सटी थाउजेंड के, वो डाल दिए। उसके बाद आपको सेल्स गिवन है on the date of fire six lakh seventy six thousand, वो डाल दी। उसके बाद आपको गिवन है जीपी की परसेंटेज गिवन है, तो ग्रोस प्रॉफिट आप लोग कैसे लगाओगे, यहाँ पे ध्यान से देखना है आपको। Gross profit thirty percent on cost, हमारे पास तो यहाँ पे सेल है, हमारे पास तो इन्होंने बोला थर्टी परसेंट ऑन कॉस्ट। अगर हमें क्वेश्चन में बोला जाता, जो मेरा मेथड है मैंने आपको समझा रखा है, अगर हमें क्वेश्चन में बोला होता थर्टी परसेंट ऑन सेल, हमने डायरेक्टली लगा देना था ना उसके ऊपर, सेल के ऊपर। और अगर हम लोग हमारी कॉस्ट शीट के ऊपर नज़र डालें, जो हम लोग कॉस्ट शीट करते थे, हमने इससे पहले वाले सेम में किया आई थिंक, उसमें अगर हमें थर्टी परसेंट ऑन सेल बोला होता था तो हम क्या करते थे, अगर हमारे पास थर्टी परसेंट ऑन सेल बोला होता था बट हमारी आंसर में कॉस्ट निकल के आती थी, तो अगर सेल की गिवन है इससे कॉस्ट पे जाना होता था तो हम वो अमाउंट कॉस्ट का जो भी होता था उसके ऊपर thirty upon hundred minus thirty कर देते थे। Hundred thirty upon hundred minus thirty करके हम लोगों को सेल पे बोला है तो सेल से को, अ, कॉस्ट पे जाने के लिए हम ये मेथड यूज़ करते थे। बट अगर अब हम लोगों को बोला है कि कॉस्ट है और हमको जाना है सेल पे, तो सिन डिट्टो इसका ऑपोजिट थर्टी अपॉन हंड्रेड माइनस थर्टी करते थे। अब हम लोगों ने इसमें थर्टी प्लस कर देना है, thirty upon hundred plus thirty करके जाना है। हमने ऑपोजिट जा रहे हैं ना, सेल से कॉस्ट पे आने में माइनस करते थे तो कॉस्ट पे सेल से जाने में हम ऐड करेंगे। तो हमने गाइस सेम वही किया है जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया। थर्टी परसेंट ऑन कॉस्ट है, हमारे पास है सेल, सेल की वैल्यू है तो सेल के ऊपर लगानी है तो थर्टी अपॉन वन थर्टी करके हमारी ये वैल्यू आ जाएगी। प्लस माइनस करके हम लोगों ने जीपी क्लोजिंग बैलेंस निकल जाएगा हम लोगों का ईजिली। उसके बाद हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, वैल्यू ऑफ सैल्वेज गिवन है, ठीक है, स्टॉक की सैल्वेज वैल्यू है थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो आपकी ये निकल आई value one eight five two double zero. तो अब आप लोगों को सिंपली स्टेटमेंट ऑफ क्लेम में क्या करना है, देखिए वैल्यू ऑफ स्टॉक आपकी निकल आई, इसमें से आपको सैल्वेज की वैल्यू जो कि है थर्टी सिक्स थाउजेंड, इसको कर देना माइनस, तो आपका Loss of stock निकल आएगा ईजिली। कुछ भी नहीं करना, ज़्यादा टफ नहीं है कुछ भी, आपको रिमाइंड होता जाएगा इस वीडियो, जैसे वीडियो ख़त्म होने वाली होगी ना आपको धीरे धीरे काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं जो अगर आपको भूल चुके हैं तो आपको याद आ जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोगों का क्लियर है मेरी तरफ से। टू थाउजेंड एटीन मई के बाद अब आप लोगों को यही टू थाउजेंड एटीन में जो लॉन्ग में क्वेश्चन आया था, a fire occur in the premises of Aditya on twelfth January two thousand eighteen when a large part of the stock was destroy. जब उसका लार्ज पार्ट एक डिस्ट्रॉय हो गया, सैल्वेज बता रखी है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की। Aditya gives you following information from the period from first April two thousand seventeen to twelfth January. Purchase बताई है, सेल बताया है, गुड्स कॉस्ट फाइव थाउजेंड है जो कि टेकन ओवर किए हैं आदित्य ने five thousand. For personal use cost ये आपको क्लोजिंग स्टॉक बता रखा है फोर लाख रुपीज़ का, सॉरी क्लोजिंग स्टॉक बोल रही हूँ, ओपनिंग स्टॉक बता रखा है आप लोगों को फोर लाख रुपीज़ का। Over last few years Aditya has selling goods at consistent GP की रेशियो बता रखी है thirty three one by three percent. Insurance policy बता रखी है आपको कि फाइव लाख की उन्होंने इंश्योरेंस करवाई। अब इस क्वेश्चन में चेंज क्या है, डिट्टो इसी जो हमने अभी फाइव marks के लिए क्वेश्चन किया डिट्टो उसी के जैसे है, तो हम लोग पहले डिट्टो उसी के जैसे इसको सॉल्व करते हैं ना, जितना समझ आ रहा है वहाँ तक तो चढ़ते हैं, ठीक है। तो सिंपल देखो, परचेज गिवन है एट लाख फाइव थाउजेंड की, तो परचेज एट लाख फाइव थाउजेंड की, उसमें से उसने बोला कि फाइव थाउजेंड आदित्य ने फ्रॉम पर्सनल यूज़ के लिए ले लिए, तो five thousand eight lakh five thousand में से गए तो एट लाख बच गई आप लोगों की परचेज। उसके बाद हमें सेल गिवन है नाइन लाख की, तो हमने यहाँ पे डाल दी सेल नाइन लाख की, ठीक है। उसके बाद हमने ये ले लिया। उसके बाद ओपनिंग स्टॉक गिवन है फोर लाख का, तो ओपनिंग स्टॉक डाल दिया फोर लाख रुपीज़ का। उसके बाद हमें जीपी की रेशियो गिवन है thirty three one by three. अगर आपको ऐसे रेशियो गिवन हो तो आप लोग या तो डायरेक्टली ये पीछे वाली वैल्यू उठा लिया करो, अदरवाइज आपको दूसरा मेथड मेरा पता है जो मैंने अभी अभी पिछले क्वेश्चन में समझाया आपको। सेल के ऊपर परसेंटेज गिवन है ना, तो आप लोग सिंपली उसको लगा सकते हो thirty three point thirty three करके। अदरवाइज आप लोग जैसे नाइन लाख की सेल है इसके डिवाइड में थ्री कर दोगे तो एग्जैक्टली आपकी वही वैल्यू आएगी जो आपको वैसे चाहिए। तो थ्री लाख की आ गई आपकी जीपी, प्लस माइनस करने पे आपका क्लोजिंग निकल आया सिक्स लाख का। उसके बाद आपका स्टेटमेंट ऑफ क्लेम निकालना है आपको। आपको आपकी Salvaged की वैल्यू यहाँ पे गिवन है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो आपने जो ये क्लोजिंग बैलेंस निकाला with the help of this आप लोग इसमें Salvaged माइनस करोगे तो आपको Loss of stock निकल आएगा, Loss of stock निकल आया जी। अब उसके बाद यहाँ पे हमें बता रखा था कि फाइव लाख की उसने इंश्योरेंस करवाई है, ठीक है। आपको इसके ऊपर statement of claim find out करना है, इसका इंश्योरेंस कंपनी से जो हम क्लेम रिसीव कर सकते हैं वो फाइंड आउट करना है। अभी अभी हमने ये वाला एक क्वेश्चन किया था, ठीक है, इसमें मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था कि अमाउंट ऑफ क्लेम कैसे फाइंड आउट करना है। That is formula क्या था, अमाउंट ऑफ पॉलिसी जो उसने इंश्योरेंस करवाई divided by stock on the date of fire multiply by loss of stock. Ditto वही फॉर्मूला है जो आपका इस क्वेश्चंस में अप्लाई होता है। सारा चैप्टर हमारा ऑब्वियस है, एक ही है तो फॉर्मूला भी एक ही होएगा ना। अमाउंट ऑफ क्लेम आप लोगों का क्या फॉर्मूला है, अमाउंट जो है आपका पॉलिसी का, कितने की आपने इंश्योरेंस पॉलिसी करवाई, that is five lakh rupees की, तो फाइव लाख रुपीज़ ऊपर stock on the date of fire, जब फायर करी उस दिन आपके गोडाउन में कितना स्टॉक था, कितना स्टॉक अवेलेबल था, that is six lakh rupees. Six lakh में से इतना बच गया, इतना आपका आग लग के खराब हो गया, सिक्स लाख आपका टोटल स्टॉक था, लॉस कितने का हो गया, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो आप इसको सॉल्व करोगे इतनी वैल्यू आएगी अप्रोक्स। आप लोग देखो four nine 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 point nine, तो आप लोग इसको फाइव थाउजेंड अज्यूम कर सकते हो, three seven five thousand approx आप लोगों का आ जाएगा आंसर। ठीक है जी, ये हम लोगों का 2018 मई के जो दो क्वेश्चंस हैं दोनों कवर अप हो चुके हैं। ठीक है, इसके बाद हम लोगों के क्वेश्चंस है 2017 में भी आप लोग देख सकते हो, दो क्वेश्चंस है, one for five marks and one for fifteen marks. तो अब हम लोग इस क्वेश्चन को देखेंगे। 2017 में भी बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है। देखिए इसमें भी आपको Loss of stock निकालना है। स्टॉक ओपनिंग स्टॉक दे रखा है, इतने का परचेज दे रखी है, वेजेस दे रखे हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस दे रखे हैं, सेल दे रखी है और जीपी की रेशियो दे रखी है। क्या टफ है इसमें, मैं फटाफट दिखा रही हूँ मैंने क्या किया। ईजी है बिल्कुल, आपको क्लोजिंग स्टॉक निकालना है, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। ओपनिंग स्टॉक डाला, परचेज डाली, वेजेस डाले, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस डाले, सेल्स डाली और जीपी की रेशियो गिवन है फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट को सेल के ऊपर लगाया, प्लस माइनस करा, क्लोजिंग बैलेंस आ गया आपका आंसर। क्या करना था इस क्वेश्चन में? कुछ भी नहीं, बहुत ईजी क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जाम में। आप लोगों को बिल्कुल भी हाइपर नहीं होना है कि क्वेश्चन कहाँ से आएंगे। एक चैप्टर प्रैक्टिकल बेस इंपॉर्टेंट है, तभी आपको प्रैक्टिकल्स करवा रही हूँ इसके क्वेश्चन के, ठीक है। हमारे दो ईयर्स के क्वेश्चन हो गए हैं, थर्ड ईयर चल रहा है, हम लोगों को देखते हैं कितने ईयर्स और करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, on twentieth July two thousand sixteen a fire broke out in the premises of Rajan, some records were saved from the following information gathered. इसमें आपको स्टॉक गिवन है फर्स्ट अप्रैल 2015 का, फर्स्ट अप्रैल 2015 का स्टॉक गिवन है। फायर कब कर हुई है? ट्वेंटियथ जुलाई। पहले जब मुझे ये स्टॉक दिखा मुझे तभी थोड़ा सा आइडिया हो गया कि इस क्वेश्चन में जीपी नहीं गिवन होएगा, क्योंकि हमें प्रीवियस ईयर की ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक ये चीज़ें गिवन है, परचेजेस गिवन है, तो हमें आइडिया हो गया कि इस क्वेश्चन में हमें जीपी निकालना पड़ेगा। पहले क्या बनाएंगे हम लोग? Trading account. Trading account का हमें क्या गिवन है? Opening stock that is for one lakh rupees, तो वन लाख का ओपनिंग स्टॉक डाल दिया। नेक्स्ट क्या गिवन है, बोले हैं जो स्टॉक है थर्टी फर्स्ट मार्च 2016 का, इसी ईयर के एंड का जो गिवन है वन लाख एट थाउजेंड, ये हमें टेन परसेंट बिलो कॉस्ट पे गिवन है। हमें टोटल हंड्रेड परसेंट कॉस्ट चाहिए होती है, हमें टेन परसेंट बिलो कॉस्ट पे गिवन है, हमें नाइन्टी पे गिवन है, ठीक है। तो हम लोगों को हंड्रेड पे निकालना है, तो हम इसके ऊपर हंड्रेड अपॉन नाइन्टी कर देंगे तो हम लोगों का पूरा हंड्रेड के लिए निकल आएगा क्लोजिंग स्टॉक। ये देखिए मैंने कर रखा है हंड्रेड अपॉन नाइन्टी, तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा, वन लाख एट गिवन है। उसके बाद आपको परचेज गिवन है फर्स्ट अप्रैल 2015 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च, इसी पीरियड की ट्रेडिंग वाले की four lakh twenty thousand purchase डाल दी आप लोगों ने, ठीक है। उसके बाद आपको सेल्स गिवन है first April 2015 to thirty first March 2016, इसी पीरियड की आपको सेल्स गिवन है सिक्स लाख, आपने वो डाल दी, ठीक है। आप लोगों ने प्लस माइनस करा, सिंपली आप लोगों का जीपी आ गया। अब आप लोग जीपी की रेशियो निकाल सकते हो, gross profit upon sales multiply by hundred thirty three point thirty three आ गया। यहाँ आप लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हो थर्टी थ्री वन पॉइंट थ्री, जो हम लोगों ने अभी क्वेश्चन किया था उसमें ऐसे ही था ना परसेंटेज, तो आप लोग इसको ऐसे भी कंसीडर कर सकते हैं। अब हम लोगों ने ये इन्फॉर्मेशन को सारा यूज़ कर लिया। अब हम लोगों ने आगे रीड करते हैं अपनी स्टेटमेंट को। परचेज लेस रिटर्न गिवन है आप लोगों को मेमोरेंडम वाले पीरियड की, देखो 2016 ईयर चेंज हो चुका है। फर्स्ट अप्रैल 2016 टू ट्वेंटी जुलाई 2016 की आपको परचेज और सेल्स गिवन है दोनों पीरियड की। परचेज कितनी है? One lakh forty thousand, one lakh forty thousand, sale given है थ्री लाख टेन थाउजेंड, तो थ्री लाख टेन थाउजेंड। अभी आ-, आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिखाती हूँ। उसके बाद जो आपका ये क्लोजिंग स्टॉक था, ये पिछला साल है, अब हम लोगों का नेक्स्ट ईयर है, तो ये नेक्स्ट ईयर क्या हो जाएगा? ओपनिंग स्टॉक। तो वन लाख ट्वेंटी वो था, यह हो गया यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक, ठीक है। अब आगे इन्फॉर्मेशन रीड करते हैं। Sale up to twenty July 2016, ठीक है, 2016 के बारे में बोल रहे हैं। सेल जो है 2016 की, उसमें 40,000 के गुड्स इंक्लूडेड हैं, जो कि गुड्स अभी तक डिस्पैच ही नहीं हुआ है, जो कि अभी तक उसकी एक्चुअल पोजीशन पे जहाँ पे उनको पहुँचना चाहिए था डेस्टिनी पे पहुँचे ही नहीं है, 40,000 की इंक्लूडेड है, तो 40,000 आप लोग सेल में से डिडक्ट कर दोगे, ठीक है। उसके बाद परचेज जो है ट्वेंटी जुलाई 2016, इसमें did not include 20,000, इसमें 20,000 की एक इनवॉइस को इंक्लूड ही नहीं किया गया, had not been received from the supplier, क्योंकि उसका इनवॉइस नहीं रिसीव हुआ था, बट वो मटेरियल गोडाउन में पहुँच चुका है, through goods have received at the godown, goods godown में जा चुके हैं, जस्ट उसका एक इनवॉइस बिल नहीं आया था, उस वजह से उसका अमाउंट नहीं शो किया गया, तो 20,000 आप लोगों को परचेज में कर देना है ऐड, ठीक है। उसके बाद नीचे क्या बताया, गुड्स की सैल्वेज की वैल्यू दे रखी है 12,800, उसके बाद आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो आप लोगों को सिंपली ये चीज़ आप लोगों को सेल निकाल ली, ठीक है। उसके बाद आपको ओपनिंग स्टॉक लास्ट ईयर का ले लिया, उसके बाद परचेज निकाल ली, जीपी की रेशो हमने यहाँ पे निकाली थी, वो लगा देनी है आपको सेल पे, दैट इज ये वाली सेल 2,70,000, इसके ऊपर आपने वन अपॉइंट थ्री जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में किया था वही चीज़ लगा दी, प्लस माइनस करा, क्लोजिंग स्टॉक निकला है, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली इसका स्टेटमेंट ऑफ क्लेम निकालना है, 1 लाख है, 1 लाख, इसमें से आपको सैल्वेज की वैल्यू थी जो 12,800, उसको कर देना है माइनस, तो आपका निकल आएगा Loss of stock, जो कि हम लोग बेसिकली क्वेश्चन में निकालते हैं। Loss of stock 87200 निकल आया हम लोगों का ये आंसर। तो हम लोगों का 2017 के भी दोनों क्वेश्चंस कवर कर हो चुके हैं। अब करते हैं हम लोग 2016 का क्वेश्चन, ठीक है। आप लोगों को इस वीडियो में मैं करवा दे, देखते हैं, चलो कितने क्वेश्चंस होते हैं। 2016 मई का एक क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखते हैं अब हम लोग। इस क्वेश्चन में क्या given है, a fire occur in the premises, आपको डेट बता रखी है, when a large part of stock was destroy, salvage की वैल्यू है 18,000, परचेज दे रखी है, सेल्स दे रखी है, goods cost 5,000 were taken by X for personal use, उसने पर्सनल यूज़ के लिए ले लिए। ओपनिंग स्टॉक दे रखा है 40,000 का, जिसमें से उसके बाद आपको जीपी की रेट दे रखी है, इंश्योरेंस इतने की करवाई, डिट्टो समय जो हमने अभी अभी सॉल्व किया था थोड़ी देर पहले, डिट्टो उसके जैसा मैं आपको सोल्यूशन दिखा देती हूँ उसका फटाफट। देखिए ओपनिंग स्टॉक इतने का given है, परचेज इतने की given थी, इसमें से उसने 5,000 खुद के पर्सनल यूज़ के लिए ले लिया, सेल्स हमें एग्जैक्टली इतने की given है। उसके बाद हम लोगों को जी जीपी की रेशियो given है, तो हम लोग इसके ऊपर अपना जीपी लगा देंगे, हमें 33.1 बाई थ्री given है, तो वो डिवाइड बाई थ्री करके 30,000, तो सेम हम लोगों का क्लोजिंग स्टॉक निकला है एग्जैक्टली। हम लोगों ने उसके बाद स्टेटमेंट ऑफ क्लेम निकालनी है, 60,000 का हमारा ये स्टॉक निकला है, ये वाला। सैल्वेज की वैल्यू हमें यहाँ पे 18,000 आई थिंक given थी, कहाँ गई कहाँ गई, यहाँ पे 18,000 की हमें ये देखिए वैल्यू स्टॉक और Salvaged given है 18,000, तो हम लोग ने माइनस कर दिया, Loss of stock आ गया। अगेन आप लोगों को अब जहाँ आपको लास्ट में इंश्योरेंस पॉलिसी का अमाउंट दे दिया ना, दैट्स मीन्स आपको लास्ट में वो फॉर्मूला अप्लाई करना है कि अमाउंट ऑफ पॉलिसी कितना था, डिवाइड स्टॉक कितना अवेलेबल था on the date of fire, multiply by जो आपका हुआ लॉस।
तो ये पॉलिसी कितने की करवाई उसने? फिफ्टी थाउजेंड की, तो फिफ्टी थाउजेंड डाल दिया, divided by stock on the date of fire कितना था, जब फायर अक्कर हुई स्टॉक कितना था, इतने का, इतने में से इतना बच गया, इतना हमारा लॉस हो गया। सिक्सटी थाउजेंड अवेलेबल था, फोर्टी टू थाउजेंड का हमारा लॉस हो गया, तो सॉल्व करके हमारी इतनी वैल्यू आएगी three four nine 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 point nine, तो हम इसको थर्टी फाइव थाउजेंड अज्यूम कर सकते हैं, अप्रोक्स ले सकते हैं। ठीक है, हम लोगों का टू थाउजेंड सिक्सटीन में भी कंप्लीटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टू थाउजेंड फोर्टीन अप्रैल का। ठीक है गाइज, आप लोगों को मेरे चैनल पर जाना है इस क्वेश्चन के लिए, मैं आपको सिंपली बता रही हूँ, बहुत ईजी क्वेश्चन, आपको ईजिली कवर अप हो जाएगा। मेरे चैनल पर जाइएगा, क्वेश्चन मेरे, मेरे चैनल पर Advance accounting की प्लेलिस्ट है, उसमें आप लोग स्क्रॉल करोगे तो नीचे जाके आपको इस चैप्टर की वीडियोज़ मिलेंगी। उसमें मैंने प्रॉब्लम नंबर ट्वेंटी वन एक क्वेश्चन है जो मैंने एक वीडियो में कवर अप किए हैं। कुछ क्वेश्चंस हैं जैसे नाइनटीन, एटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ऐसे मैंने थंबनेल पे लिख रखा होगा, जहाँ पे आपको ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन दिखेगा इंश्योरेंस क्लेम का। ये डिट्टो सेम बुक में जो बैक एक्सरसाइज में प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, डिट्टो वही क्वेश्चन है। तो एक बार आप लोग उस क्वेश्चन को, अगर आप लोगों को बुक से पढ़ने में नहीं दिल कर रहा है तो आप लोग एक बार वीडियो के थ्रू उसको क्वेश्चन को समझ लेना। बहुत ही ईजिली एक्सप्लेन कर रखा है उस वीडियो में मैंने इस क्वेश्चन को, और डिट्टो उसकी कॉपी क्वेश्चन है, तो आप लोगों को कुछ भी डरने की ज़रूरत नहीं है। डिट्टो पूरा आंसर्स वगैरह मैच कर रहे हैं, मैंने पूरा चेक किया है क्वेश्चन को। तो एक बार आप लोग इस क्वेश्चन को उस वीडियो से समझने की मेरी सजेशन है, कोशिश करना, क्योंकि वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी अगर मैं आपको सारे क्वेश्चन समझाऊंगी। तो ये क्वेश्चन प्लीज़ ट्राई करिएगा। ठीक है गाइज, I hope आप लोग करोगे ये क्वेश्चन ट्राई। उसके बाद जो हम मैं अब आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस बता रही हूँ। टू थाउजेंड ट्वेल्थ अप्रैल, टू थाउजेंड थर्टीन सितंबर में क्वेश्चन आया हुआ है, सेम क्वेश्चन टू थाउजेंड टेंथ सितंबर में आया हुआ है। तीन क्वेश्चंस हैं जो रिपीट हुए हैं, यहाँ पे डेट है मैं दिखा रही हूँ। एक बार वो क्वेश्चन टू थाउजेंड ट्वेल्थ अप्रैल में आया, एक बार टू थाउजेंड थर्टीन में आया, एक बार टू थाउजेंड टेन में आया। ये बुक में एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है जो कि मैं आपको इसी वीडियो में समझा रही हूँ अभी। उसके बाद ठीक है, उसके बाद हमारे थोड़े से प्रैक्टिकल इसके क्वेश्चन रहते हैं इसी चैप्टर के, मैं आपको वो क्वेश्चंस नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करवाऊंगी। वो आपके लॉस ऑफ प्रॉफिट टॉपिक से है, तो वो टॉपिक आपके लिए इसके अंदर इंक्लूड करना थोड़ा सा बेवकूफ़ी वाला काम होएगा, क्योंकि वो थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक आ जाता है। जो हमारा लॉस ऑफ प्रॉफिट टॉपिक है उसमें से क्वेश्चन लास्ट ईयर में नहीं आए हुए हैं, बट नो डाउट वो क्वेश्चंस आए हुए हैं, आज नहीं आए हुए, इस साल में नहीं, टू थाउजेंड एट में। जैसे ये सारे क्वेश्चन जो मैं छोड़ रही हूँ ना अभी के लिए, ये सारे लॉस ऑफ प्रॉफिट के हैं। टू थाउजेंड एट में आए थे, टू थाउजेंड नाइन में आए थे, टू थाउजेंड टेन में जो मैं अभी करवाऊंगी वो आया था, टू थाउजेंड इलेवन में आए थे। उसके बाद ट्वेल्थ के बाद जो हमने कर लिए हैं सारे क्वेश्चन वो हैं। तो आप लोग पैटर्न देख सकते हो कैसा क्वेश्चन क्या है। उसके बाद ठीक है अकाउंट, इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर रखा है। ठीक है, आप लोग मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हो, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे कवर करवा दिए। अब जो एक एग्जाम्पल है मैं आपको बोल रही हूँ, बुक में एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है, अगर आप लोगों के पास वो बुक है तो आप लोग देख सकते हो, अदरवाइज आप लोग मेरे पास यहाँ पे बुक है, आप लोग इसी में से देख सकते हो। एग्जाम्पल की स्टेटमेंट आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है, तो अगर आप लोगों को ये स्टेटमेंट क्लियर है तो आप लोग ये कर सकते हो। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में तीन से चार बार रिपीट हुआ हुआ है क्वेश्चन, जैसे कि मैंने आपको दिखाया काफ़ी ईयर्स में आया।
तो इस क्वेश्चन को कवर अप करते हैं आपके लिए लास्ट में वीडियो में यही सरप्राइज समझ लीजिए। क्वेश्चन बहुत बार आया हो, अगर आपका लक हुआ तो आपकी बार भी आ जाएगा। देखिए इसमें क्या है, B and company, B and company suffer loss of stock due to fire on six May. From the following information prepare a statement आपको बनानी है, क्लेम फाइंड आउट करना है इसमें भी सिंपली अगर आप लोग देखें। उसके बाद यहाँ पे क्या बोला गया, स्टे स्टॉक ऑन फर्स्ट जनवरी 2015 को जो स्टॉक है, अब आप लोग पहले ये चीज़ देख लो कि यहाँ पे आपकी फायर कब अक्कर हुई है, सिक्स्थ मई 2016। सिक्स्थ मई 2016 अगर हम लोग एक जनवरी से अगर वन ईयर काउंट डाउन करें तो फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक, तो दैट्स मीन हमें यहाँ पे trading account first of all बनाना है, ठीक है। Trading account का हमें यहाँ पे दिया है ओपनिंग स्टॉक, आफ्टर उसके दिए हैं हमें परचेजेस, देन उसकी दी हैं सेल्स एंड देन दी हैं क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। ये सारी यहाँ तक इंफॉर्मेशन गिवन है हमें Trading account की, ठीक है। उसके बाद हमें परचेजेस गिवन है from first January 2016 to the date of fire, ठीक है। उसके बाद हमें परचेजेस गिवन है मेमोरेंडम के लिए 54,000, सेल्स गिवन है इसकी date of fire 61400। Opening stock इसका आप लोग लास्ट ईयर वाले ट्रेडिंग से अज्यूम करोगे और क्लोजिंग स्टॉक आपको मेमोरेंडम में निकालना होता है। ये पैराग्राफ हो गया कंप्लीट। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर है कि कौन सी चीज़ इसमें गिवन है। अब जो नेक्स्ट पैराग्राफ है उसको थोड़ा सा आपको ध्यान से समझना है, ठीक है। अब इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है, an item of stock purchase, जो हमने स्टॉक परचेज किया है इन 2014, 2014 में जो हम लोगों ने स्टॉक परचेज किया है at a cost of rupees ten thousand. अब आप लोग एक चीज़ ध्यान में देना, ये स्टॉक के ना यहाँ पे लास्ट में वैल्यू गिवन है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014। ये लाइन जब रीड हो जाएगी उसके आफ्टर में गिवन है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014। तो अगर कोई चीज़ थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014 को परचेज की है, दैट्स मीन्स वो इस उस ईयर की क्लोजिंग और नेक्स्ट ईयर की परचेज बन जाएगी। तो नेक्स्ट ईयर की परचेज हमें यहाँ पे गिवन है 38400। तो ये एंट्री रिलेटेड टू दिस है, इसी वजह से बोली क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। अगर यहाँ पे ये एंट्री हमने इस डेट को परचेज की है, ये इस डेट को हमने ये चीज़ परचेज की है, तो मतलब ये अगले साल की ओपनिंग में आ सकती है ना, अगले साल का ओपनिंग स्टॉक है। अब ये तो है नहीं आज परचेज किया है तो कल आप लोग उस चीज़ को ही उड़ा दोगे, मार दोगे, कुछ कर दोगे, नहीं ना, हमने आज परचेज किया अगले दिन की ओपनिंग में वो आएगी, ठीक है। अब क्या है यहाँ पे कि वो टेन थाउजेंड की उसकी एक्चुअल कॉस्ट थी, बट हम लोगों ने उसकी जो वैल्यू कंसीडर की है इसके अंदर, इस वैल्यू के अंदर जो हमने उसकी वैल्यू को ऐड किया है वो हम लोगों ने सिक्स थाउजेंड ऐड किया है, जबकि उसकी ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी, टेन थाउजेंड। उसकी ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी, टेन थाउजेंड। हम लोगों ने इस वैल्यू के अंदर उसकी कितनी वैल्यू को ऐड किया है, दैट इज सिक्स थाउजेंड। मैं आपको अभी थोड़ी देर में इसको भी एक्सप्लेन करूंगी प्रॉपरली कैसे करना है। आगे स्टेटमेंट रीड करते हैं। Half of is stock was stored.
टोटल स्टॉक था टेन थाउजेंड की कॉस्ट का आप लोगों ने परचेज किया, इसमें से जो हाफ ऑफ द स्टॉक है वो सेल हो गया आपको इन 2015 में 2600 का। 2015 में सेल हुआ है। 2015 आप लोगों का Trading account का ईयर है, तो उस ईयर में half of the stock sale हो गया 2600 का। हाफ बच गया आप लोगों का 2600 का, हाफ 2600 का सेल हो गया, हाफ आप लोगों का बच गया 2600 का ही ऑब्वियस है उसका भी अमाउंट होएगा, तो उसको आप लोगों के क्लोजिंग के साथ छेड़छाड़ करेंगे हम लोग, देखते हैं। उसके बाद रिमेनिंग जो बच गया दैट इज 2400 हम लोग देखेंगे। One fourth of the original stock was sold in 2016। 2016 में स्टॉक वन फोर्थ स्टॉक हम लोगों का सेल हो गया 1400 का, और जो रिमेनिंग बच गया, जो रिमेनिंग बच गया was consider to be 60% of the original cost. उसको हम लोग 60% उसकी ओरिजिनल कॉस्ट पे कंसीडर करेंगे। उसके बाद हमें Salvaged given है, पॉलिसी का अमाउंट given है, उसके बाद average close policy find out करने को बोला है। अब आप लोगों के सामने मैं एक इसकी स्टेटमेंट खोल के रख देती हूँ ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो इससे रिलेटेड कि ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट हम लोग क्या कर रहे थे और क्या चलेगी। ये सेम स्टेटमेंट है जो हम लोगों को एग्जाम में आई हुई है, ठीक है। अब हम लोग इसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। फर्स्ट हमें यहाँ पे क्या given है कि हमारा ओपनिंग स्टॉक है जो है वो है 38400 का, ठीक है। ओपनिंग स्टॉक हमें यहाँ पे given है 38400 का। यहाँ पे ईयर्स का इफेक्ट है तो वो कोई बात नहीं है, आप लोग चेंज कर सकते हो। यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक given है 38400 का। यहाँ पे इसके रिलेटेड एंट्री थी कि 10,000 की जगह हमने इसके 6,000 कंसीडर कर लिया था, तो हमने 4,000 रुपीज़ कम कंसीडर किए थे, ठीक है ना। हम लोगों ने 6,000 ऑलरेडी इस वैल्यू में ऐड है, बट हम लोगों ने टोटल कितने ऐड करने थे 10,000, तो हम लोगों ने 4,000 कम ऐड किए, तो आप लोग इसके अंदर 4,000 और ऐड करोगे, 38,400 प्लस 4,000 कितने हो गए 42,400, ठीक है। 42,400 में से बोल रहे हैं कि आप लोगों के 42,400 में से 10,000 के आप लोगों के जो जब यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन given होने लग जाती है ना, तो दैट्स मीन्स आप लोगों के अब नॉर्मल साइड वाले क्वेश्चंस हैं। आपको एक साइड नॉर्मल क्रिएट करनी है, एक साइड अब नॉर्मल क्रिएट करनी है। जो वैल्यू यहाँ पे एडिशनल बोलेंगे वो आपकी अब नॉर्मल होएगी। तो अब आप लोगों का टोटल अमाउंट ओपनिंग का आ गया 42400। इसमें से आप लोगों के 10,000 अब नॉर्मल गए तो बचे 32400, that is our normal value, ठीक है जी। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो चुकी है। उसके बाद आपको परचेज given है 1,60,000 की, तो एज इट इज़ आपने परचेज लिख दी 1,60,000 की। उसके बाद आपको सेल्स given है 2,02,600। ये देखिए सेल्स यहाँ पे टोटल है 2,02,600। यहाँ पे हम लोग सेल देखेंगे, ये देखिए half of this stock was sold on 2015 है हम लोगों का, तो 2600 की वो सेल हो गई। तो सेल में से आपको ये चीज़ में से देख लेना है आपको सेल जो वैल्यू हुई है उसको आपको अब नॉर्मल साइड, हमेशा एडिशनल वैल्यू में आपको अब नॉर्मल के बारे में ही बताते हैं, मैं बार बार बोल रही हूँ। टोटल सेल इतनी गिवन थी, इतने में से इतनी अब नॉर्मल है तो नॉर्मल कितनी सेल हुई हमारी टू लाख रुपीज़ की, ठीक है। उसके बाद हम लोगों को यहाँ पे क्या गिवन है, क्लोजिंग स्टॉक गिवन है। क्लोजिंग स्टॉक कितना गिवन है हम लोगों को, three one eight double zero. Three one eight double zero का हमारा क्लोजिंग स्टॉक है। अब आप लोग यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन को एक बार दोबारा रीड करिए, अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन हो रही है तो यहीं से दिखा देती हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे देखिए, जैसे हमारा हाफ स्टॉक जो है वो सेल हो गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का, हमारा हाफ स्टॉक सेल हो गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का, लेफ्ट कितना बच गया, हाफ, हाफ से स्टॉक सेल हो गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। यहाँ से लाइन डिफरेंट है, इस लाइन को इसके अंदर कंसीडर मत कीजिएगा, ये लाइन तक का मतलब पहले देखना है। हाफ टेन थाउजेंड का टोटल स्टॉक था, जिसमें से हाफ आप लोगों का सोल्ड हो गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का टू थाउजेंड फिफ्टीन में, तो जो हाफ बच गया उसकी भी वैल्यू हम लोग एक तरह से ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड कंसीडर कर सकते हैं। ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड उसकी वैल्यू थी, बट उसकी एक्चुअल प्राइस कितनी थी, एक्चुअल उसकी कॉस्ट थी फाइव थाउजेंड, जो कि सेल हुआ ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का, ठीक है ना। टेन थाउजेंड की टोटल थी, टेन थाउजेंड में से हाफ फाइव थाउजेंड की सेल होगी ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड की, हाफ जो बच गई उसकी वैल्यू कितनी हुई ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। ये पहले फाइव थाउजेंड के बारे में बता रहे हैं। अब देखो फाइव थाउजेंड के थे ना हमारे टोटल स्टॉक कितने के थे, फाइव थाउजेंड के। फाइव थाउजेंड के बारे में पहले बात हो रही है, तो फाइव थाउजेंड में से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के स्टॉक ट्वेंटी सिक्स के हमारे सेल हो गए, ठीक है। तो हमने पहले यहाँ पे सेल में ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड की ट्रीटमेंट कर दी। अब उसके बाद वही चीज़ बोल रहे हैं कि ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड हमारे जो हैं वो लेफ्ट बच भी तो गए ना, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड सेल हो गए तो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के लेफ्ट बच भी गए। अब हम लोगों को यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक बोला गया three one eight double zero, three one eight double zero हम लोगों का जो क्लोजिंग स्टॉक है इसमें आप लोगों के जो लेफ्ट बच गए, ट्वेंटी सिक्स के सेल हो गए, ट्वेंटी सिक्स के लेफ्ट बच गए, उसको आपको करना है इसमें ऐड। ट्वेंटी सिक्स के आपके सेल हो चुके हैं, ट्वेंटी सिक्स आपके लेफ्ट बच गए, उसको आपको कर देना है इसमें add. Three one eight double zero में आपके ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के टोटल ऐड करोगे तो थ्री फोर फोर जीरो आ जाएगा आप लोगों का क्लोजिंग का बैलेंस, जिसमें से उनकी ओरिजिनल वैल्यू कितनी थी जो स्टॉक आप लोगों ने सेल किए उसकी वैल्यू थी फाइव थाउजेंड। फाइव थाउजेंड वाले को आपने ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड में किया ना, फाइव थाउजेंड वाले को आप लोगों ने ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड में किया तो आपकी यहाँ पे वैल्यू आएगी फाइव थाउजेंड, और इन दोनों को माइनस करके आप लोग यहाँ पे लेने वाले हो टू नाइन फोर डबल जीरो जो आपकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको आगे एक लाइन और बोली गई है, इसी वजह से मैं तो ये गाइस जो ये लाइन लिखी है इसने मुझे भी बहुत कंफ्यूज किया है। The remaining was valued at twenty four hundred, no doubt ये डेट ट्रेडिंग की है ना, तो आपको इसको यूज़ ट्रेडिंग में ही करना है, ठीक है। आप लोगों को यूज़ इसको ट्रेडिंग में ही करना है, अदरवाइज आप लोग इसको ऐसे भी ले सकते हो। और जो ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड है, ये जो उन्होंने बोला कि उनके रिमेनिंग बच गए, मैंने क्या बोला, नीचे जो इन्फॉर्मेशन गिवन है related to abnormal loss. Abnormal loss में अब आप लोगों ने यहाँ पे टेन थाउजेंड डाल दिया, यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड डाल दिया, यहाँ फाइव थाउजेंड डाल दिया, ट्वेंटी फोर हंड्रेड यहीं पे कम होते हैं। अगर आपको ऐसे नहीं करना तो आप लोग पीछे जो इन्फॉर्मेशन गिवन है ट्वेंटी फोर हंड्रेड उसको यहाँ पे ले लो, तो प्लस माइनस करके आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पे फाइव थाउजेंड बचने वाला है, तो उसको लेस करके आप लोग इधर ले सकते हो। अदरवाइज आप लोगों को अगर ऐसे भी नहीं करना तो आप लोग अपना वेज एक ही याद रखना है जो आप लोगों को करना है। सिंपली जैसे आप लोगों ने ये फाइव थाउजेंड लिया, ठीक है, उसमें से आपको सिंपली ये सारी इन्फॉर्मेशन माइनस करोगे तब भी आपकी ये वैल्यू आ जाएगी, अगर आपको कैलकुलेशंस वगैरह करनी है। अदरवाइज जो आपको इन्फॉर्मेशन गिवन है आप उसके अकॉर्डिंग चलोगे तो कुछ भी गलत नहीं होएगा। जो रिमेनिंग बच गया ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का एक सेल हो गया, जो रिमेनिंग बच गया, अब उन्होंने ये नहीं बताया जो रिमेनिंग बचा वो सेल हुआ या नहीं हुआ, तो हम लोग एक तरह से सोच सकते हैं कि वो हमारे पास ही रह गया, हमारे पास ही रह गया ना। रिमेनिंग कितना बचा, फाइव थाउजेंड में से हमारे ट्वेंटी फोर हंड्रेड रिमेनिंग बच गया, जो हमें उन्होंने इंफॉर्मेशन गिवन की है, वहाँ पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड अमाउंट दिया है कि ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ हमारे रिमेनिंग बच गए। यहाँ पे इंफॉर्मेशन नहीं लिखी है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड हमारे रिमेनिंग जो बच गए, ठीक है। तो उनकी वैल्यू बताई ट्वेंटी फोर हंड्रेड जो रिमेनिंग बच गई उनकी वैल्यू ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो आपको उसको उस वे से भी लेके कर सकते हो और अदरवाइज आप लोग अपने वे से भी कर सकते हो इसको, ठीक है। उसके बाद हम लोगों का जीपी आ गया, जीपी की रेशो निकाल लेंगे ना हम लोग, हमारा जो सेल है जीपी अपॉन हम लोग जीपी की ratio thirty seven thousand upon two lakh multiply by hundred करके हम लोग हमारी जीपी की रेशियो निकाल लेंगे एटीन पॉइंट फाइव। अब उसके बाद हमारा जो ये क्लोजिंग स्टॉक है ये हमारा नेक्स्ट ईयर का क्या हो जाएगा, ओपनिंग डाल दिया। उसके बाद हम लोगों को परचेजेज वगैरह क्वेश्चन में ही गिवन थी, ठीक है, हम लोग क्वेश्चन को ही रीड करेंगे आगे। परचेजेस गिवन है हमें यहाँ पे, देखिए ये देखिए गिवन है purchase from first January two thousand nine, purchase given है ना फिफ्टी फोर थाउजेंड की और सेल गिवन है six one four double zero की। तो परचेज कितने की गिवन है आपको फिफ्टी फोर थाउजेंड की, ये डाल दी। सेल गिवन है six one four double zero की, ये डाल दी। परचेज और सेल दोनों डाल दी हम लोगों को जो गिवन है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, वहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो रही होगी। परचेज ये गिवन थी, सेल ये गिवन थी, डाल दी। उसके बाद नीचे वाली इंफॉर्मेशन में आगे रीड करते हैं, one fourth of the original stock was sold, one fourth of the original stock इसमें से सोल्ड कर दिया, फोर्टीन हंड्रेड यूनिट्स हम लोगों के सेल हो चुके हैं, ठीक है। Fourteen hundred unit six one four double zero में से फोर्टीन हंड्रेड सेल हो गए, सिक्सटी थाउजेंड बच गए इसके नॉर्मल। हम लोगों की ये वैल्यू हमने पिछले अकाउंट से ली, परचेज हम लोगों ने देख ली, सेल हम लोगों को पता चल चुकी है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोगों ने इसमें जीपी तो निकालना है, तो जीपी कैसे निकलेगा, सिक्सटी थाउजेंड है, हमने जीपी की रेशियो निकाली है तो इसके ऊपर जीपी की रेशियो लगा देंगे। ध्यान रखिएगा जीपी की रेशियो हमेशा आपको नॉर्मल के ऊपर लगानी है, कभी भी आप नॉर्मल के ऊपर मत लगाइएगा, सिर्फ आपको नॉर्मल साइड इससे निकालनी होती है। अब नॉर्मल साइड आप लोगों की प्लस माइनस करके निकलती है, ठीक है। तो ये प्लस माइनस हमने मल्टीप्लिकेशन करके लगाई तो हमारी जीपी भी निकल आई। अब हमने देखना है क्लोजिंग स्टॉक और प्रॉफिट एंड लॉस। अब हम लोगों का पी एंड एल स्टॉक रहता है, ठीक है। आप लोगों को स्टॉक तो बैलेंसिंग फिगर दिखा लिखा दिख रहा है, तो आप लोगों को पहले नॉर्मल साइड को प्लस माइनस करके ये वाली साइड अपनी प्लस माइनस करके निकाल लेनी। अब हमारी बात आती है इन दोनों वैल्यूज़ की। ये दोनों वैल्यूज़ में से ये वैल्यू आपको स्टेटमेंट में इसकी भी गिवन थी और इसकी भी गिवन है। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे गिवन है।
देखिए अब आप लोगों को थोड़ा सा अपना माइंड लगाना है। यहाँ पे क्या लिख रखा है, one fourth of the original stock was sold. One fourth original stock sale हुआ है। ओरिजिनल स्टॉक, स्टॉक देखना है, ठीक है। स्टॉक की वैल्यू कितनी थी, टोटल स्टॉक कितने का था, टेन थाउजेंड का। तो टोटल जो वन फोर्थ है वो सेल हुआ है, टेन थाउजेंड का वन फोर्थ सेल हुआ है, मतलब पच्चीस सौ के यूनिट सेल हुए हैं, फोर पच्चीस सौ के यूनिट सेल हुए हैं four fourteen hundred, twenty five hundred के यूनिट सेल हुए हैं फोर्टीन हंड्रेड। तो आप लोगों ने यहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड लिख दिया, ठीक है। उसके बाद आगे जो एक लाइन बोली गई है, वन फोर्थ हमने देख लिया, उसके बाद क्या बोल रहे हैं, द रिमेनिंग स्टॉक वाज, जो उसका रिमेनिंग स्टॉक है उसको कंसीडर करना है हमने टू बी वर्थ उसकी ओरिजिनल। पहले देख लीजिए रिमेनिंग जो स्टॉक बच गया, ठीक है, हम लोगों ने स्टॉक की वैल्यू कितनी थी टेन थाउजेंड, इसमें से वन फोर्थ निकाला वो सेल हो गया, वन फोर्थ उसका स्टॉक सेल हुआ। बोल रहे हैं जो वन फोर्थ स्टॉक का जो रिमेनिंग बच गया was consider to be worth sixty percent उसकी ओरिजिनल कॉस्ट, जो उसकी कॉस्ट हम लोगों ने क्वेश्चन में रिपीट की थी दैट इज सिक्स थाउजेंड, जो हम लोगों ने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसको स्टेटमेंट को जो उन्होंने कॉस्ट उसकी लेके वो चले थे, ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी उसकी सिक्स थाउजेंड। सिक्स थाउजेंड में से अगर हम लोग देखें तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड उसने सेल, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के यूनिट्स उसने सेल किए ना फोर्टीन हंड्रेड के, तो सिक्स थाउजेंड में से अगर हम लोग ट्वेंटी फाइव हंड्रेड यूनिट्स देखें जो उसने सेल कर दिए, तो जो ट्वेंटी वन हंड्रेड है जो उसके बच गए, जो उसकी रिमेनिंग स्टॉक बच गया, remaining stock consider to be worth sixty percent, जो आप लोगों को ऊपर भी देखिए ऐसे ही गिवन थी ना, the remaining value of the goods जो ट्वेंटी फोर हंड्रेड, इसको हमने क्या कंसीडर किया था, बाय वाली साइड क्या कंसीडर किया था, बाय प्रॉफिट एंड लॉस और लॉस कंसीडर किया था। सेम वही चीज़ यहाँ पे आपको profit and loss, loss consider करना है। ट्वेंटी वन हंड्रेड आप लोगों की वैल्यू कैसे आई मैं दोबारा समझा रही हूँ। टेन थाउजेंड उन्होंने बोला है कि आपको वन फोर्थ करना है उसकी ओरिजिनल स्टॉक का, ओरिजिनल स्टॉक उसका था टेन थाउजेंड का, उसका आपने करा वन फोर्थ, टेन थाउजेंड का आप वन फोर्थ करोगे आपकी वैल्यू आएगी twenty five hundred, twenty five hundred का स्टॉक उसने सेल किया फोर्टीन हंड्रेड का, ठीक है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का स्टॉक सेल हो गया। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, जो रिमेनिंग स्टॉक बच गया उसको कंसीडर करना है sixty percent of the original, उसकी जो कॉस्ट ओरिजिनल हमने क्वेश्चन में रिपीट की हुई है, क्वेश्चन में जो वो कॉस्ट को जो उन्होंने कंसीडर किया है that is six thousand, six thousand इसके अंदर इंक्लूडेड था ना, टेन थाउजेंड थोड़ा उन्होंने रॉन्गली जो वैल्यू ली थी सिक्स थाउजेंड, जो उन्होंने ओरिजिनल कॉस्ट ली थी सिक्स थाउजेंड के ऊपर आपको करना है। सिक्स थाउजेंड में से अगर हम लोग देखें ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के यूनिट सेल हो गए तो कितने के लेफ्ट बच गए ट्वेंटी वन हंड्रेड, जिसके ऊपर हमें लॉस हुआ, जो हमारे सेल नहीं हुए दैट इज़ ट्वेंटी वन हंड्रेड के हमारे अबनॉर्मल आ गए, और प्लस माइनस करके आप लोगों की अबनॉर्मल की वैल्यू भी आ जाएगी बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। तो ऐसे करके आप लोगों की क्लोजिंग स्टॉक निकल आएगी। सेम वे से उसके बाद आगे तो सिंपल है, आपको क्लोजिंग स्टॉक में से अपनी Salvaged माइनस कर देनी है, स्टॉक डिस्ट्रॉय बाय फायर आ जाएगा। देन क्लेम का फॉर्मूला लगा देना, amount of policy divided by stock on date of fire multiply by stock destroy. तो सिंपली आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। गाइज आप लोगों को एक बात कहनी थी कि हमारे चैनल पर ऐसे बहुत सारे बच्चे आते हैं जो वीडियोस को देखते हैं, पूरा देखते हैं, वीडियोस को, क्वेश्चंस को समझते हैं, बट उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा। 69.6% लोग ऐसे हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते बट वीडियोस को रेगुलरली देखते हैं। तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।